कि हमारा आज का topic है under eyes. Basically under eyes या eyes के around जो area जो skin होती है तो हमारे बाकी face की skin और बाकी body की skin से बहुँआ डिफिरेंट होती है. कैसे डिफिरेंट होती है? विकेज ये skin जो है ये 3 times comparatively 3 times पत्ली होती है, धिन होती है as compared to rest of our facial skin. यानि के हमारे face की skin से three times ये skin पतली होती है क्योंकि ये ज्यादा पतली होती है तो इसके issues भी different होते हैं और जल्दी भी होते हैं comparatively party skin के निस वर ठीक है अच्छा इसमें आज की topic में हमने दोनों चीजें cover कर ली है जी हाँ हम इसमें जो darkness है वो भी cover करेंगे और उसके साथ-साथ जो anti-aging या जो aging से related हमारी eyes के around skin के उपर होता है उसको कैसे correct करना है उससे बचना कैसे है वो सब कुछ हम साथ ही इसमें cover करेंगे ठीक है जी अच्छा सबसे पहले हम आजाते हैं कि ज्यादा तर हमारे पास जो patients आते हैं और वो young भी होते हैं उनमें जो top पे एक issue होता है वो होता है dark circles का जी हां dark circles का issue जो है वो बहुत ज्यादा common है age related नहीं है और heavy और आजकर तो गी कुछ ज्यादा ही हो गया है the reason being कि जो लोग मतलब जैसे हमने दो साल घर के अंदर गुजारे हैं कोविड में और वो lockdowns चलते हैं फिर हम घरों में रहते हैं उसमें गैजट्स का यूज बहुत ज्यादा हो गया गैजट्स मतलब आपके tablets हैं आपके mobile phones हैं आपके laptops हैं आपके iPads हैं यह चीजों का इतना ज्यादा यूज हो गया कि जिसकी वच्छा से और पर आमारी अब आपके लूटीन इस्टरब हो गएं हमारी पर हमें काम पे नी जाना होता था सुबा या बच्छों ने स्कूल चाना होता था स्टूडेंट्स पिचारे जो है वो घर के अंदर जो ते वो रह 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 थे और धर अधर उसे ही पढ़ रह थे तो रात को या अपने अब आपके लेजर ताइम अपने फ्री टाइम में भी वो ग्याजट्स यूज़ रह थे और सुबा के टाइम जो अपनी ले रह थे वो भी उनलाइन लेनी थी तो इसका मतलब गए गयाजट्स के बगए तो बहुए तो बहुँ गया था अब ये जो इशू था इसकी अब हम आजाते हैं कि इसके लिए हमने देखना क्या होता है सबसे पहले होता है कि जब प्लाग सबस होना शुरू होते हैं तो लोग घर के अंदर हुच से अपनी रूटीन को चेक करते हैं अपनी लगाने वाली चीजे चुके एक डिली रूटीन की चीज होती है कि आपने म तो नहीं है तो ज़्यादा तर लोग चुह है वो यह चीजें भी करते हैं और होम रेमेडी को भी ट्राइ करते हैं अब जब वह रमेडी ट्राइक को पी होते हैं और साथ में कुछ हो करे लिए उसके बावचूद उनको लगता है कि ऑमारे डार्क सक्τεुश्रह है वो बहतर नहीं हो रहे हैं वो ठीक नहीं हो रहे हैं तो फिर वो doctors के पास आते हैं अब जब आप doctor के पास आएंगे तो doctor ने basically आपकी skin का analysis करना होता है analysis करना, examine करना skin को बहुत जुरी है sometimes कुछ रोगों में यह होता है कि उनकी जो skin है उसकी इतनी ज्यादा extraordinarily thin होती है एवेसे तो सभी कीव्णाने थिन होटी है यहां से three times जो है though three fours thinner होती है और पाकी- कीवज़ा लेकिन कुछ लोगों की थे स्केन में थिन होती है तो उप लोह की jawlessका में वह आएप पनीबन केरी उपना दूला बैसरे प्लॉट वेसल से बन— वह ब्लॉट करते हैं और बहुत हैलो सी आईज लगती हैं और उसके इलावा जो है वो छोटे जो प्लाज वैसल हैं क्यापलरी जो है वो रेड कलर की होती है उसका भी हुआ रहा होता है अब जब ये वाले शेट सारे होते हैं तो दूर से देखने में एक इलूजन क्रियेट होता है और वो इलूजन क्रियेट होता है कि बहुत ज़्यादा डार्क आईज हैं ठीक है अच्छा इस तरह कि जो पेशिंट्स होते हैं उनकी स्किन को यानिकि उनके डार्क सब्सकों त्रीट करने का दरीका फ़र होता है ज़्यादा तर ऐसे पेशिंट्स को हम क्या कहते हैं वाइटमिन के क्रीम्स देते हैं जो वाइटमिन के क्रीम्स होते हैं उनमें ये अच्छी बात होती है कि वो जो stagnant blood होता है वेसल में उसको move कराती है और उसकी वज़ा से आप को जो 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 एक इलूजन क्रीएट हो रहा होता है वो बहतर रहना शुद हो जाता है पिर एक और इस तरह से आइस होती है अनालिसिस पर हम यह देखते हैं कि पेशिंट की आइस कैसी है कैसी है तो हमे अज़र नज़र आ रहा है ऐसे लोगों में फिलर को यूज़ करना बहुत अच्छा रहता है क्योंकि जब हम फिलर यूज़ करते हैं और उस हैलो को फिल कर देते हैं फिलर नुचे भी लगता है और सम्टाइम्स हमने यहां पे भी लगाना होता है ताकि आए जो है वो ब्राउन कलर की डिस्कलर्रेशन या पिग्मेनेnteétaisasavour 가지 हो होते हैं यही team के लोगों में हम ब्रीप्रेंट तो यह आज़े हैं टी enact क्या खरते हैं उसके अंधर आचाता है उसके पार चाइवान भी यहांपे सेक ऑता है फो भी हम औरणे यह उस चरते हैं प्रित के तो हो गया हमारे पास कि अगर आपकी डार्क सरकल्स है तो आप में क्या करना है आप मैं आपको दक्सकर के हword Appeatu होند कुछ डॉजर के हवारे से some dark circles के हमे वहारे से home remedies हो वहारे हो home remedies में सबसे top के वब जो आती है that is coffee आपने कुछ भी करना आपने करना है कि आपने coffee को आपसी क्षीनदी करना है काफी कजो powder होता है alternatives है एंदे i हम यूज कर रहे होते हैं लुए धिक एन दूझ norm rare you try me दीक लाले हैं ताकि वह mix भी हो चाए और पेस्ट बन जाए उसको आपने आराम से यहां पर लगा लेंगे उसको आप यहां पर वी इदर भी और आईसके उपर भी लगा लेंगे यह आप इसको लगा लेंगे और अपने जाए नहीं बिखे लिए चौड़ा लें अपने गरम ह तो आपकी आइस की स्किन जो है वह बहुत ज्यादा ड्राइ और आपको डामेच्ट पील होगी उसके पाद एक अगर बहुत अच्छी चीज जो है वह है खीरे का जूस किरे का जूस होता है उसके अंदर कोई इरिटेशन कॉस करने वावी चीज नहीं होती है प्लस उसके नहीं जो होता है इसके लाड़े को अब्सक्राइब का जो है जो इसके अंदर का था जो है यह जो है पानी जो है आपके पास डेया को एक फ्रेश और प्युकंबर का वाट्र रिक अज या कमबर का वाटर्र या जूस्टो भी आपक कहना चाहते हो आगिया अगा अब अब को इसमें डिप करना है और उसके बाद आप नहां पर लगा लिए अच्छी तरह लगा ले और उसको लगा रहने थे at least for 30 minutes आदे के लिए लगे रहने थे और पर हरके नीम गरम पानी में आपने को डिप करके उसी तरह इसको उतार देना है ऐसे ऐसे करके आपने ना कोई चीज इस लगानी है और ना ही आपने उतार देन नहें ठीक है? इसके इलावा क्या होता है? इसको एलावा ग्रीम टी क्योंकर बहुत अच्छा और बहुत अछर अच्या होता है बहुत अच्छी डर्डीज के लिए बहुत SIMPLE है यह सासे आप पानी गरम करते है उसके बाद जग ड लगा रहने थे और तक्रीबन जो हो आदे गमन्ते के लिए लगा रहने थे और इसको हलके नियम गरम पानी से आप उतारते हैं, ठीक है, अच्छा आपको मैं थोड़ा से लिवताना चाहती हूं कि मुव्मेंट क्या होनी चाहिए जिसके थू आप कोई भी चीज लगाएंगे जो भी चीज आपने लगानी है उसको आपने इस तरह से लगाना है, आउटवर्ड एंड राउंड ठीक है, आउटवर्ड एंड राउंड आप इसको लगाएंगे, आँख के अंदर जाने के लिए तो जाहर है कोई भी चीज के इतनी है, तो आपने इस तरह से प्रेशर होता है तो इस बेटर के आप इस पो ली यूज़ करें ठीक है जब आपने कोई एप्लिकेशन लगानी है उसके लिए भी आप इसी को यूज़ करें और अगर जिसरा मैं आपको बतारी कोई हूम रेमडी करनी और आप लगाना चाहते हैं या कोई चीज उतारना चाह है ठीक है जी? अचसे, अब मैं आपको बताती हूँ के हमारे पास चीजें कया क्या हैं Yap इसे मैं आपको बताया कि सबसे पहले तो वाइटमिन C जो है वो इसके लिए बहुत अच्छी रहती है तो वाइटमिन C जो है ये वाइटमिन C का सरम में आपको दिखा लेहूं इस सरम इस वेरी नाइस विकर्स ये जो है ये ओल बेस्ट है और ज्यादा तर लोगों को लगता है कि इसके नहां से ड्राइबी हो जाती है अराउंड आइस तो ये दोनों चीजें कामबैक करेगा ठीक है उसके बाद मैं आपको दो कंसिस्टेंसी के अंदर वाइटमिन C लिखा रहें ठीक है ये 5% है और ये 15% है हम ऐसे भी कर सकते हैं कि हम 5 जैनिके लोग पोटेंसी से शुरू करें और हाइपोटेंसी पे जाएं और ऐसे भी कर सकते हैं कि हाइपोटेंसी पे जाएं स्टार्ट करें और लोग पोटेंसी से उसको मेंठेल करें ठीके, अच्छा, उसके बाद ये मैं आपको वाइटमिन के की क्रीम निखा रही हूँ, यह बहुत काम की चीज है, क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि जिन लोगों की स्किल बहुत ज्यादा पतली होती है, उसके अदर से वैसल्स नजर आरे होते हैं, और उन वैसल्स का हूँ जो है, वो एक इलूजन प्रियेट कर रहा होता है, उन सब लोगों के लिए वाइटमिन के बहुत अच्छी है, ठीके, अच्छा, उसके बाद जो है, जिन लोगों की स्किन पतली होती है, अराउंड आइस, उसके अंदर एक प्रॉब्लम भी होती है, उसके लिए उसके बनाते हैं, वो यही है, तो यह बहुत ज्यादा है, इसको लगाना बहुत ज्यादा है, और वो बहुत अच्छा रहता है, कि आप इसको यूज कराएं उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज्यादा थिल होती है, अराउंड आइस, ठीके, अच्छा, अब मैं आपको दिखान है, यह बनाते हैं, तो यह एक्टिवाइट वादा जाएं करों एकि उन आइस रहांड ए90, खीके अच्छा है, ट्यके, अब मैं जुसक श्यादा है, इसको बहुत दददा इसा होता है, कि सब बुच कर लिया, कि अब किया कर लिया है, सम टाइम्स होता है, कि पेशिश इनी समर्टॉप क्यों पर है हीमोग्रोबिन, रभधंड लेवल्स खाल मेरे हीमोग्रोबिन, रभधंड लेफंड लेफंड üçे लेअ लेवल्स प्रेमिन लेष्न मैं लेळे लिए टेस्स newuki अधीमोग्रोबिन करिए जो के सिर्मी करते हैं तो डेफिनेटली अमारे जो डार्क सरकल्स हैं वो बहतर रह सकेगी कि तो यह हो गया बहुत सारी लोग ऐसे होते हैं कि जो पर जिनको फ्रिमेंटेशन की जरूरत होती है तो साथ में हम खाने के लिए टेस्ट करवाने लिए और टेस्ट कराने के बाद पर हम खाने के लिए जिस मेडिसन की यह जिस सप्रिमेंट की जरूरत होती है वो भी देते हैं अब हमने लिए कर लिया जो हमें खाने की जरूरत लिए जो टेस्ट कराने लिए जो हमने लगाने क इस फुटन ता पी डियु दे दी अब नहीं ठीप हो रहा है अगर ठीप नहीं हो रहा है तो किया करते हैं जो सबसे सबसे बेसलाइन आप समझ लें या सबसे इनिशन चीज हम करते हैं या सिरम इंफूशन ठीक है जब आप कोई चीज दगाते हैं तो उसकी एब्सॉप्शन एक हद तक हो सकती है 100% इब्सॉप्शन उसकी नहीं हो पाती है लेकिन जब हम इंफूशन देते हैं मेडिसन की तो उससे यह होता है कि जो आपकी इजॉप्शन होती है वो के कहते हैं मैनी फोल्ड बढ़ जाती है और जब इतनी अच्छी होती है तो पर आपको रिजल्ट भी सादा मेलता है प्लस जिन लोगों की आइस जो है वो प्रॉपर पिग्मेंटेड ब्राउन कलर की डिसकलरेशन होती है उन में हम यह भी चाहते हैं कि जो डेट लेयर ऑफ स्किन है वो उतरे वो हट जाए जिस वकर वो उतरती है तो एप्लिकेशन की अप्शों भी अच्छी होती है तो आप देखेंगे कि एक बहुत ही अच्छा और फ्रेश लोग और फ्रेश आपकी स्किन को जो है वो एक क्या कहते हैं लोग मिलेगा प्रिक उसके बाद आजलता है कि हम क्योंके साथ साथ एजिन की बात पी कर रहे हैं एजिन आराउंड थी स्किन ठीक है तो हमें ये पड़ता होना चाहिए कि क्योंके इस्किन थिन होती है तो इसके उपर फाइन लाइंस भी चलती है ये ड्राइ आउट भी ज्यादा होती है सेंसिटिव भी ज्यादा होती है और उसके साथ साथ ठीक है यह जो है इसके अंदर रिंकल्स पढ़ने का चांस भी होता है ठीक होती है, यह इसके स tv कपड रिंकल्स होता है और उसके समय है आप को त metropolitan की आब घ्राहूरि यह जा अर आपको दर्सक्वा इन सब चीज़ों से टरह उसके लिए बहुत जुरूरी होता है कि टाइमनी आप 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 एजीं ऐउय के लिए लगाना शुरू करते हैं, अब मैं आपको दिखाने लगी हूँ एक ही एज करेक्टर आइ सिरम, यह जो सिरम है, यह चार चीटों के लिए काम करता है, ठीक है, इसके अंदर फाइन लाइन्स है, रिंकल्स है, डाक सिर्कल्स है और पफी आइस, ठीक है, इन चार चीट सिर्वा सकते हैं, ठीक है, अचार चीट, उसके बाद मैं आपको दिखारी हूँ कि स्किन जो है, वो पतली भी होती है, और एज और ताइन के साथ जो है धलकना शुरू हो जाती है, तो हम टाइटनिंग जाते हैं, अब जो मैं आपको दिखारी हूँ क्रीम यह जो है, यह ब प्रिंखल शिफॉन की करा हम देख रहे हैं, कि यह जो ही जो प्रिंखल एक डिया है, पर एक प्रीम आपको दिखारी हूँ कि यह जो है को बहुत जबर्दस्त रहती है, और यह हम युज कर वा सकते हैं, अज इन स्किन पी और यह ज्यों ट्रिटमेंट पी, लेकिन याद र पर उसकी correction जो है वो definitely किसी ना किसी procedure के थूर भी करने पड़ती है अब हम आज आते हैं कि प्रोसीजर्स तो है क्या-क्या होते हैं इस जगा के उपर सबसे बड़ी चीज को यह हो रही होती है कि ज्यादा तर लोग जो होते हैं और इसको खतम करने के लिए de-puff करने के लिए injections होते हैं तो जो पफी areas होते हैं वो de-puff हो जाते हैं जब आप इसको de-puff करते हैं तो आप देखेंगे कि पुरे का पुरा look ही change हो जाएगा और वो जो पफी eyes हमें बुरी लग रही होते हैं वो जो जाएगा और यह एक ही दफ़ा आपने इसके sessions लेके खतम कराना होता है और यह दुबारा नहीं होती है और इसकी आपको maintenance नहीं करने पड़ती है पिर हम माजाते हैं कि और क्या चीज होती है then it's mesotherapy, mesotherapy जो है इस तहा से अच्छी रहती है कि आप हाइलराणिक असिर जो है वो इंजेक्ट कर सकते हैं आइस के अराउंड यहां तक और इससे क्या फाइदा होता है कि जो पहत बारी फाइन लाइन होती है क्रेंकल शेकॉन के क छिए उनको खतम करते हैं क्योंकि हम फ्रेट्स लिगाते हैं तो नचिली collagen elastin होस्त होती उसरे आप बहुत पड़ पढ़ेगा इसके बाद हैं अचाथ हम आचाथे ऑर क्या चीज़ हम करते हैं लिए इसके अचाहती है और क्या चीज़ हम करते हैं किसलिए कि हम चाहते है कि अगर यहां पे depth है, आँके अंदर कुद्धस कही है, उसको हम cover कर लें और उसके साथ साथ सम्टाइम्स ही होता है कि कुछ ज्यादा कुछ लोगों की यहां से और पत्ली यह बहुत होती है, तो उसमें फिलर्स जो हैं वो बहुत अच्छा काम परते हैं, ठीके जी, तो यह थी हमारी कुछ चीजें जिसमें मैं आपको home remedies भी बताई है, और उसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दिया है, कि पहले हम आपका analysis कर कराएंगे, तो हम आपको application से ही start कराएंगे, लिके अगर अगर application यूज करने के बावजूद, यह supplements यूज करने के बावजूद, जो हम F5 नहीं पढ़ता, तो फे obviously हम clinical-based procedures उनकी तरह चाह सकते हैं, अब आपके questions पढ़ना श्री होगते है, मूनस्काय कहें है, dark circles, anemia भी है, क मैंने भी लिए आपको बताया है अभी आज के session में कि अगर अगर अनीमिया होगा, तो आप सप्रस कैसे जाएंगे, तो आपने अपनी supplementation जो हो जरूर लेनी है, ताकि आपका iron, आपका hemoglobin जो हो पूरा हो सके, और उसके साथ-साथ लगाने के लिए लिए, मैंने दो क्रीम् So aytrmint C भी लिए भी दिखाया, तो आप याद रखे हैं के अगर आप बताया हैं के अगर आप अनीमिया है तो आप कैसे ठीक होगे, इसके लिए, लिए क्लिए a etnamia चुछ होगा जरूरी है, तो आपना अनीमिया उसको फ़दम करना आप जूरूरी है, मूंसकाई कह रहे ह ťापको झाले हुआ हाद को झाले हुआ है तो कि आपको अंदाज टाज होजाग किछी है मिलिद कानी बाझी Гर्या और ये आपको एजीली अवेलिबल है यासे मैं आपको यह ऐई उती हॉं पर्छोटीचि खारी हुएं ПоStick आपके बालों को एक fresh fragrance भी देगा और चुल लुक है वो भी बिल्कुल fresh रह देगा ठीके यह आपको online लेना पड़ेका यह ज्यादा तर चुल है वो आपको इस तरह से available नहीं होगा कि आप उदर चले गए और यह अवेलिबल हो यह नहीं होगा ठीके आप अपको अवेलिबल ह कर सकते हैं क्यों इस कर सकते हैं क्यों इस कर सकते हैं सोब और जो पेस वाशे होते हैं उनका में डिफरेंस बता दू जो सोब होते हैं उनका लादर बनाने के लिए उनको जाबर रब करना पड़ता है और उनका पी एच जो है बालन्स नहीं होता और जो आपके लिए होते है यूजरी उनका pH बालन्स होता है और वो अलवडी लिक्विड फॉर्म में या फिर फोमी कंसिस्टेंसी में होते हैं जिसकी वज़ा से आपको रविंग एक्षिन नहीं करना पड़ता स्केप्ड़िंग मूनश्काय करें आपने कहा था कि लिए खरहे लिए बता दे है मूनकायोरे का ऐने पहुंते अचैरा आपको लोरियल के बोहां सिल्पेटफी शंपूय एजिली अवगि यह इंशेली ऑवलेवल है् इसके इवलेवल है ऐके विलेवल है ओग यह ऐ आजाते हैं फ़ाल aktivr हैं आप किसी गभी सकते हैं, मुनस्काय का था रिया आपके क्लिक में लग पाल्म है हैं कुसी है, इसेऑं Help पॉल करके इंफोमेशन ले सकते हैं, डिटेल्स ले सकते हैं, और मगवा भी सकते हैं, शाजिया हामिद कही है, असलाम अलेकुम, I'm your fan from 15 years, please suggest glowing and fairness cream for teenagers, वाव शाजिया, आप मुझे लास 15 years से जहें, वो फॉलो कर रही हैं, thank you very much, अच्छा, जो teenagers हैं, उनके लिए इस किसम की दोख, जैसे मेरी प्रीम लिए उनकी यह दोगा सकते हैं, यह लगा सकते हैं, यह सुगा भी लगाई चाहते हैं, और राप में सोने से पहरे भी लगाई चाहते हैं, क्योंकि उनका बाहर जाना जागा होता है, वोने college, school, university ज़रू तो यूज शुअ संब्रॉक, अगर बोडेमि शुट्चिन भी लगाएं, तो जितनी भी अच्छी क्रीम लगा लें, प्रिस्कें जो फ्रेशलिगाई की ठीक है, तो संब्रॉक जरूर लगाएं, मुट्स काया है, फर्स्त वाइक्स वाग्सिनेशन के बाद सेकिंड दोस 1 मुझे आजकर बहुत एक्नी हो रही है इसमाइक्स टैबलेट ले सकती हूँ 5 दिनों के लिए जी आप ले सकती है लेकिन याद रखे कि यह जो होता है जो एंटिवारोटिक्स होते हैं यह आप हर वकत नहीं ले सकते और अपने माइं में रखे अगर आप 5-7 डेस लेना चाहत जरूर दिखाना है ठीके उसके बाद हफसा उबएर के रही है एक दिन संडॉक ना लगाने की साइट एफेक्ट को एक नाइट क्रीम जो संटैन रिमूव करती हो चैंसल आउट कर सकते हैं जो हम रोज रात को लगाते हैं जो भी हम ब्लूस कर रहे हो आपको जी आप कर सकते पहें देपेंड करता है कि यह नाइज पहसा था पता चलिए कि आप चो है वह उत मांटे इसके और सगे इसके लिए प्र थार जू शोल आप फिर इक रात में ठीक ही होगी ठीक है आप वह बीच पे एँपे उख आच्छी नहीं एप ज़गी तो तब यह ठीक नहीं स्ची तो आप कोशिश करें कि जिनका pH बैलन्स हो जो मोईस्टिराइजिंग हो वो सर्दियों में अच्छे लेंगे वो आप लिए जो आप कुछ से खलीदना चाहती है अगर आप क्लिनिक से लेना चाहती है तो पिर आप लेने के नंबर्स डिस्प्रे हो रहे हैं उसके पर कॉल करे कि उनसे आप डिडेल्स ले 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 और अगर मभवाना चाहते हैं तो मभवा भी सकते हैं अफसर अबैट के लिए स्कलाम अलेकूं मुल्डपेस डर्मटोलजिस्ट विकर्स आप फ्री और कॉस्ट हमें गाइट करती हैं हमाई स्कीन की केर करती हैं तुप इटा थैंक्यू मैं डेफरिटली आप लोगों से ही मिलने के लिए आती हूं और आप लोगों के लिए ही आती हूं अब सब बैट के लिए हैं क्या फेस को डबल क्लिंज करने के लिए हम फेस को अट ताइम टूग वार फेस वाश से दो हो सकते हैं डबल क्लिंजिंग करने का तरीका यह है कि आप दो दफाए face wash पे दूख करेंगी तो डबल क्लिंजिग का मतलब होता है कि दो तरह के cleansers को यूज करके cleansing करना और cleansing हमेशा face wash करने से पहले ही की जाती है अचा है इसमें double cleanse करने का तरीका क्या है आप कोई से भी वेट आप कोई से भी जो है वो यूज कर सकते हैं make-up remover use कर सकते हैं या पिर आप use कर सकते हैं make-up removing wipes ठीक है अचा है इसके इलावा liquid form में होते हैं paste की form में या clay की form में होते हैं ठीक है उसके बाद आप उससे cleansing कर लेंगे और cleansing करने के बाद फिर आप face wash करेंगे okay this is called as double cleansing ठीक है double cleansing का मतलब यह नहीं है कि आपने face wash को दो दफा पेस के लगालिया और double cleansing होगी यूज से कोई cleansing नहीं होते है ठीक है हाफसाब बैक के नहीं क्या adapt cup cream underarms को लाइट करने के लिए यूज कर सकते हैं जी यह इंद बिल्कुल नहीं कर सकते जैनर महमत के लिए I always answer the question rightly but not on a single time hoping to see my name as lucky winner someday sure आप बार-बार answer भेजें क्योंकि जो मैंने last time question पूचा था उसकी balloting हमने इस week में कर देनी है और फिर मैं जो coming week in this session होगा उसके अंदर विनर को अनांस कर दूँ ठीक है मैं पिर से इक दपा question पूच लेती हूँ मैंने पूचा था कि जो whitening pills होती है उसका जो common most common ingredient है उनमें क्या होता है ठीक है आपके उसे ingredient का नाम बताना है अब सब बैद केरिये max step face wash and max step clean अपने patients को recommend करती है क्या ने जीन मैं यह दोनों चीज़ रेके मैं नहीं करती है जैने महमर कही है I admire your dedication to come live every week despite being busy all the way बड़ मुझे आपरों से बात करके और मुनकार करके अच्छा लगता है बचीह अरपान कही है मैं मेरे 2C section हुए है anesthesia spinal था अब मेरी back में पें रहता है कुछ बता दें वैसे वचीह यह जादा तर कुछ अर्सा रहने के पात ठीक हो जाता है बट अगर आपको persist कर रहा है तो इस बेडर के आप एक तफा और्थोपेडिक को दिखा दें ठीक है हडियों माला जो डॉक्टर गोता है उसको एक तफा दिखा दें बताने से कुछ नी होगा आपको अपनी पुजिशन में देखने पड़ेगी क्या होता है और क्यूंकि वह जो जो स्पाइनल अनेस्थिया होता है उसकी वज्जह से आपको दर्द रही होती है इस बेडर कि आपको दिखा दें ठीक है हडियों के जो दॉक्टर होते हैं उनक को दे देगे हम सब बैट के लिए बालों को स्मूथ करने के लिए को ये पोड़िबल सेरं बता दें अच्छा जी मैं दिखाते हूं दोनों ले आएं क्यारटॉक्स वाला भी ले आएं बूसरा बैट प्रेस्टर भी लेएं अच्छा देखें जो बालों की चीजें होती है ये उपर से लगानी होती है और अगर इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती है तो पर रिजल्ट भी उतना अच्छा नहीं होता जितनी अच्छी क्वालिटी होगी उतना अच्छा ही रिजल्ट होगा ठीक है मैं आपको यहां पे दो सर्म्स टिखाने लगी हूं जो के आप या बहुत अच्छी क्वालिटी का है और यह बहुत अच्छी क्वालिटी का है biodyspansives कर सकते हैं, और शक्राइब के लिए। अगर आपको इनकी डिटेल चाहिए और और इंफिरमेशन चाहिए तो तो प्रेज के नंबर्स रहे हैं और डिस्क्रे बोरे उसके आपको अपकर सकते हैं अस्तनायन मोगल कहरे हैं असलाम अलेकूं बाइम जी वालेकूम असलाम हफजब वैद के लिए एंजोइ और एवरी सेशन थैंक यू बशनायन मोगल कहरें स्लाम अलेकूम बाइम बीसी कंपनी की पील और इसक्षोलियेट का पॉडटक्ट अकट्र यूज कर सकते हैं एक टाइम में यूज करने के लिए कहरे हैं जी एक टाइम में यूज़ हो सकता है, एक टाइम में जब यूज़ करना होता है, उसका तरीका क्या होता है? सबसे पहले हेर को अवाप क्लिंजिंग करते हैं पिailed राजा जो हाउन चेंगा क्लिंजिंग करते हैं रजाली कह रहे हैं, मेरे हस्बेंट के हेर फ्रांट से कम हो गए हैं, क्या है रूज करें? अच्छा, सबसे पहले तो जादा अच्छा तरही है, कि आप मैनोचिजन की स्प्रेय 2.5% उससे स्टार्ट करें, उसको लगाना शुदू करें, उसको अट लिस्ट क्रीम लगाएं और उसका रिजर्ड पेखें, ठीक है, अनिला राचा के लिए हैं, एक एक परसंट पील यू इनको यूज करने का तरीका भी फरक होता है, ठीक है, तो बीवेर ऑफ इट, कि ये लिए होता कि हर जो एक परसंट है, उसके लगाने का एक ही तरीका होगा, और उसके पाद अनिला राजा कहरी है, अस्सलाम अलेकूम, डॉक्टर साहबा, आपने मुझे एक लुट विट कै कितने मंथ तक यूज करने हैं और इनका रजल कब तक मिलेगा, आपकी प्रिस्क्रिप्शन पढ़ें उसके उपर और या पर मैंने जहाएंगी टैबलिक्स लिखी नहीं है, उसके आगे लिखा होगा कि आपने इसको कैसे खाना है, और कितनी देर उसको पढ़ें और उसके प्रिस्क्रिप्शन का रिखा है, मुझ का रिखा है कि विनर का अनाउंस आज नहीं करना क्या नएची विनर का अनाउंस आज यही करना मैंने एक्स पर अले सेशन में करूंगी। अस्तायन मुल कहरे है, सलाम अलेकुल माम, BC कंपनी की पीप को यूज और कितनी देर यूज कर सकते हैं, कैसे और किती तरह यूज कर सकते हैं, आप हमेशा यूज करते रह सकते हैं, उसको कोई हर्च नहीं है, और यूजिली जो है, वो पीप को आप 10-15 देर्स में एक दफा य यूज करें, 15 देर्स में जल्दी जल्दी यूज दा करें, 15 देर्स में एक दफा यूज करें तो वो अच्छा रहता है, और आप यूज करते रह सकते हैं, यूज कोई हर्च नहीं है, अस्तायन मुल कहरे है, सलाम अलेकुल माम, आप आइलाश की ग्रोथ के लिए कोई अच्छा गर से तो यहीं आपको बताओं तो इसके लावा ने, अच्छा, उसके बाद, ट्रावलिग इन विलिश वोक्स कहरें, माम, डर्माफूचर ब्राइटनिंग सेरम में अलपा अगर है तो कितने परसंट है, अँच्छा ब्राइटनिंग सेरम इसका अच्छा है, और अच्छा ब्राइटनिंग सेरम इसके अच्छा ब्राइटनिंग सेरम इसके वाइटनिंग सेरम के साथ है, और उसके अच्छा ब्राइटनिंग सेरम के साथ है, और उसके अच्छा ब्राइटनिंग सेरम के साथ है, और उसके अच्छा ब्राइटनिंग सेरम के साथ है, और उ मैं लुक झाल सकते लिए बीज़ आपका जाए अपर फिर के लिए लुग सेशन किया था जो कि कर आपक अन्डर अर्णास दर्य लेग के लिए असके लिए जो जो चीज़े मैंने दिखाई थी युछ आप अपनी बैक फनें खरक टे लिह उसके लिए एंपनी इंपनी बेक फ पीडियर शोर्ट मिल्क में मिक्स करके देश सकते हैं क्या यह नुसकुल है और उसे बच्चों के लिए पेरेंस क्या करें इस बारे में हम पेरेंस बहुत परिशान हैं अच्छा मैं पूई चीज बताना चाहते हूं सारे बच्चे बहुता है सऑल को रच्छा की DIRECTORग तरह रचेंधर में इसकी कौईष्यी 방že में अरे मैं जब झाना कीया वारे promotes सारे बच्चे एक जएे से फिउनी की बॉडिबीवडिव और ऊसिए सब्कुल होता है इस जाया को अप्रिशाना तरिल लिए कर सी नग कि के लिएकर, की वेह रपनागी वीज्या , बड़ कि अभर को आ से हिर्टीफ, उस श किवह उन्हार हो रहा है , असपना बड़ के ही हो रहा है तरिया अब्वक्रा अच्टेम, इस वीज से हिर्टीज नहीं मुट्च नहीं प वेकिलाले उसने मोटा या चबी नहीं होना तो उसने नहीं होना, ठीके? मैं आपको यह कहना चाहते हूं कि पीडिया शोर देतो सकते हैं लेकिन जब आप पीडिया शोर देनी तो आप देखेगी कि इतना है होता है कि वो बच्चा बिल्कुली कुछ और कुछ निखाएगा सारा दें कुछ निखाएगा तो आप ऐसे करें कि आप नैचरल चीजों के उपर रखें उसे नैचरल चीजों में डिफरेंट डिफरेंट चीजें ट्राइक कराएगा उसके पीछे नब भागें उसे डिफरेंट शकल की डिफरेंट तरह की बना के आप रखतिया करें और चब उसको बूख लगेगी यार पुछ तो खाएगा ये तो नहीं हो सकता ना कि वो पांच-प अब ऐसको करता होग ये कुछ ठिराने दे यो देखने दें तराइक कोई तकि आ ठ्या डिफरेंट शीजे का टेस्सथ झापने बना के देना है अगर आप उसको ताइस्स दे आता हैंfin को बल्हें लगार टेस्तित करते हैंझागा बार बात रात ये बलand resource तो ये तो वो मुक्तिलिफ colors की और मुक्तिलिफ different colorful dishes में different लिके से present करके रख दिया करें और उसको वो चीज ना दें बार बार जो खाना चाहता है ताकि वो different चीजें try करें और उनको खाये लेकिन अकर उसका पेड भर जाएगा तो पिर्टो गोनी खाएगा और पी लिया शौर के साथ गही होता है कि वो आप खिलाते हैं बच्चे तो तो बच्चा पी तो लेता है लेकिन पर उसके बाद तो बिल्कुल ही कुछ नहीं खाता तो इसलिए मैं तो उसको जादा प्रफर नहीं करती इसलिए कि बच्चे पर बिल्कुल ही कुछ नहीं खाते पर कुए उनका पेट उनको लगता के भरावर तो वो बिरको नहीं खाते तो आप ट्राय करें इंशाला आपका बच्चा भी खा लेगा और दूसरी बात ये है कि अगर वो अग्टिव है और अगर वो अगर वो नहीं भी होता अनरज्याटिक रहता है खेलता है बोलता है सारे तो प्रिखने सादे माईस्टों तो तो को इसके ठीक है तो इतना परीशान नाम हो पने ताइम पर बड़ा भी हो आपने पर एप नोटा भी ओगाओ जाए इसके चलिगे और मैं फिर से कहूंगी, पहले भी बार-बार कहती रहीं हूं कि जल्दी से जल्दी वाक्सिनेशन करवा लें, अपनी वाक्सिनेशन सब लोग, सब लोग जितनी जल्दी वाक्सिनेशन कराते जाएंगे, उतनी जल्दी हमारी लाइफ जो है वो back to normal हो सकेगी, ठीके जी, अप